दोस्तों बेस ऑर्डर से वो 20 नहीं बल्कि 30 और 35 37 का हाई मार के आ गया। अगर आप देखोगे तो ये था हमारा बेस ऑर्डर अराउंड फिफ्टीन रुपीज़ के आसपास, जैसे मैंने आपको बताया था यहाँ पर बन रहा है बेस ऑर्डर और उसने अराउंड ट्वेंटी के आसपास तक गया था। और उसके बाद अगर देखो तो ये मूव क्या ज़बरदस्त मूव आया है, पंद्रह का ऑलमोस्ट तीस कह सकते हो, उसका हंड्रेड परसेंट का रिटर्न सीधा सीधा सिर्फ एक, एक Base Order Scalping में। तो लाइव मार्केट अभी के मार्केट में ही मैंने आपको एक विद एग्जांपल समझा दिया। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे। तो भाई बैंक निफ्टी ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट से ऊपर क्रैश कर गया, क्रैश या प्रॉफिट बुकिंग कह सकते हो, क्योंकि इसका एक स्पेसिफिक रीज़न यही है कि पीएसयू सेक्टर बैंक जितने भी हैं सारे के सारे क्रैश कर रहे हैं, सब में प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। आपने बजट से पहले आपने जिन जिन स्टॉक्स में अपना इन्वेस्टमेंट डाला था, जितने भी स्टॉक्स बजट से पहले भाग रहे थे, जो भी सरकारी कंपनीज़ के स्टॉक्स भाग रहे थे, जितनों को टेंडर मिला था, बहुत अच्छा रैली गया था। लेकिन बजट के बाद से थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आई है। लेकिन आज के दिन में हर उस सेक्टर में ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है, जिसके बेसिस पर पूरा का पूरा bank Nifty a one sided rally दिया, मतलब बहुत तगड़ा डाउनफॉल इसने शो किया, बहुत तगड़े तरीके से क्रैश भी कह सकते हो या प्रॉफिट बुकिंग कह सकते हो, क्रैश तो नहीं है। उसके साथ साथ निफ्टी को देखो तो निफ्टी होल्ड कर रहा है, क्योंकि निफ्टी को आई थिंक रिलायंस और कुछ सेक्टर होल्ड कर रहे हैं। लेकिन आज था मिड कैप का एक्सपायरी और मैंने जो ट्रेड किया मिड कैप के अंदर, आज मैं आपके साथ एक सेटअप शेयर करूंगा जो कि काफ़ी हेल्पफुल रह सकता है आपके लिए, ठीक है, जिसको कहते हैं Base Order Scalping Strategy. ये बहुत रिस्की भी होता है, लेकिन मैंने किस तरीके से ट्रेड किया मैं आपको बताता हूँ। आप अगर उस ऑप्शन के प्रीमियम को अगर देखोगे तो आप देख के कह नहीं सकते कि यहाँ पर कोई स्कैल्पिंग कर सकता है, लेकिन मैंने वहाँ पर ऑलमोस्ट कंप्लीटली स्कैल्पिंग किया है, ट्वेंटी परसेंट से ऊपर का रिटर्न बनाया एक इंडिविजुअल ट्रेड में। अगर टोटल प्रॉफिट की बात करूँ तो मैंने जो प्रॉफिट किया होगा around twenty twenty five percent of the मेरा कैपिटल होगा, पाँच लाख का कैपिटल डिप्लॉयड था, एक लाख इक्कीस हज़ार के आसपास का प्रॉफिट अभी तक का मेरा है। तो आपको डायरेक्टली मैं चार्ट पर लेके चलता हूँ, स्क्रीन पर लेके चलता हूँ, वहाँ पर मैं बताऊँगा कि किस तरीके से Base Order Scalping की जाती है। दोस्तों चार्ट पर आ गया और अगर आप देखोगे तो मैंने यहाँ पर चार्ट ओपन किया निफ्टी बैंक का, और निफ्टी बैंक ऑलमोस्ट दो परसेंट के आसपास का फॉल अपने इस हाई से ऑलमोस्ट दो परसेंट के आसपास का इसने फॉल शो किया है। और ये दो परसेंट का फॉल आने का रीज़न दो से ऊपर ही है, मतलब आप कह सकते हो ढाई परसेंट के आसपास का इसने फॉल शो किया है। इसका एक ही रीज़न है कि पीएसयू बैंकिंग सेक्टर में काफ़ी ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग आ रही है और आपका जो जितना भी हमारा बजट हुआ था, बजट से पहले जिस तरीके से मूवमेंट आया था वो तो उनमें प्रॉफिट बुकिंग आना नॉर्मल सी बात है, आना ही आना है। कभी भी कोई भी स्टॉक हो तो वन साइड रैली नहीं देता, उसमें करेक्शन आने ज़रूरी है, तो ये करेक्शन देखा गया। लेकिन हम हैं स्कैल्पर, मैं हूँ एक ऑप्शन बायर, तो मेरा इंटरेस्ट स्कैल्पर का रहता है एक्सपायरीज में। तो आज अपना जो एक्सपायरी था वो था मिड कैप का, ठीक है। मिड कैप अगर मैं आपको चार्ट लेकर जाऊँ तो ये रहा मिड कैप का चार्ट। अब आप मुझे ये बता दो कि भाई इस मिड कैप के एक्सपायरी के चार्ट में ना तो कॉल वालों का पैसा बना होगा ना पुट वालों का पैसा बना होगा, क्योंकि ये इस तरीके का मूव दिया है, ठीक है। तो इस तरीके के मूव में आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इसमें पैसा बन सकता है। लेकिन हाँ, अगर आप स्कैल्पिंग करते हो, अगर आपको स्कैल्पिंग करना आता है, तो स्कैल्पिंग के कई सारे तरीके होते हैं स्कैल्पिंग करने के। तो मैंने जो आज स्कैल्प किया था वो था Base Order Scalping. मीन्स क्या, प्राइस ने एक गैप अप दिया, ठीक है, प्राइस एक गैप अप देता है, गैप अप अच्छा खासा मतलब ऊपर ही आप कह सकते हो, और वहीं से सडन इसमें डाउनफॉल आ जाता है। पहले ही दिखा देता है कि भाई सेलिंग प्रेशर है, नहीं होल्ड करेगा। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर प्राइस ऊपर किया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लेके फिर इसने एक, एक गैप दिया है, ठीक है, इसने गैप दिया है। तो गैप देने के बाद ये, ये जो उसका ये जो सपोर्ट है ना, ये as a first time support की तरह काम करेगा, क्योंकि जो पहली कैंडल थी, पहली कैंडल में ये जो एरिया है इसको यहाँ पर सपोर्ट बना हुआ था। ओके, तो उसी को देखते हुए जो इस वक्त जो प्राइस चल रहा है, ये जो दस हज़ार सात सौ, टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड जो फिफ्टी की सी ई है, उसमें मेरा इंटरेस्ट था, क्योंकि मुझे उसको स्कैल्प करना था और कॉल साइड का स्कैल्प करना था, क्योंकि मेरे को सपोर्ट एरिया पे एक Base Order Scalping करनी थी। Base Order Scalping का मतलब ये होता है कि अगर मैं इस स्ट्राइक प्राइस और जो मैंने स्ट्राइक प्राइस ट्रेड किया उस पर आपको लेके चलता हूँ, कौन सी कैंडल स्टिक है आपको बताता हूँ, ठीक है। तो अगर आप आओगे तो यहाँ पे कैंडल स्टिक बनी है, टाइम फ्रेम मैंने थ्री मिनट ही रखा था। ओके, तो मैंने जो ऑर्डर मारे हुए थे, प्राइस कुछ यहाँ पे चल रहा था, इस जगह के आसपास चल रहा था, ओके, बत्तीस तैंतीस के आसपास चल रहा था, और मैंने यहाँ पर ऑर्डर्स लगाए हुए थे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के अप्रॉक्स में, क्योंकि मेरे को मिड कैप का जो चार्ट है इसमें यहाँ पे एक बेस फॉर्मेशन होती हुई दिख रही थी, और अगर ये बेस फॉर्मेशन कुछ अच्छी हो जाती तो जाहिर सी बात है कि ये बेस फॉर्मेशन अगर कुछ अच्छा हो जाता तो ये यहाँ से एक बाउंस बैक भी दे सकता था। और जो मेरा ऑर्डर है जो मैं पच्चीस पे उठाया है वो पच्चीस का पचास होने में उसको देर नहीं लगती, ठीक है। अगर यहाँ से एक ऐसा स्पाइक भी आ जाता तो इस बेस एरिया के अराउंड में जब प्राइस यहाँ था तो इस बेस एरिया के अराउंड में मैंने प्री ऑर्डर अपने लगा दिए, इसको कहते हैं Base Order Scalping, है ना। उस, उस प्री ऑर्डर के बाद अगर आप देखोगे तो उस प्री ऑर्डर के बाद भले ही मैं उसमें क्या बोलते हैं ज़्यादा प्रॉफिट बुक नहीं कर पाया, मीन्स मैंने उसको तीस रुपये के आसपास एग्जिट करना ठीक समझा। देखो यहाँ से एक रिएक्शन आया, ठीक है, यहाँ पर बाइंग ऑर्डर्स लगे थे और यहाँ से सिर्फ सिर्फ इस रिजेक्शन में तीस, तीस के ऊपर बत्तीस तक गया था। ओके, इस बत्तीस रुपये के आसपास तक ये प्राइस गया होता, बट मैं इसको जब एग्जिट किया बत्तीस रुपये पर एग्जिट किया तो मेरा ट्वेंटी एट रुपीज़ के आसपास ही एग्जिट हुआ। ओके, तो ये छोटा सा रिस्की स्कैल्प था, आप इसको कह सकते हो हाई रिस्क कह सकते हो, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई रिस्क पे है। और आप क्योंकि मेरे नेकेड ऑर्डर लगे थे नो एस एल, और यहाँ पर भी देखो एक स्पेस फॉर्मेशन था, तो मेरे पास एक प्लान और था कि मैं ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास इसको कुछ एवरेज भी कर सकता था। ओके, बट नहीं किया क्योंकि मेरे को मेरा एक्सपेक्टेड रिटर्न फिफ्टीन परसेंट के आसपास या आप कह सकते हो ट्वेंटी परसेंट मिल रहा था। लेकिन स्लिपेज होता है कि आप जब मार्केट ऑर्डर पर एग्जिट करते हो तो जहाँ पर आपको thirty two, thirty one, thirty two के आसपास मैंने एग्जिट मारा, मेरा ट्वेंटी नाइन के अप्रॉक्स में पूरी क्वांटिटी एग्जिट हुई, ठीक है। और मैंने कैपिटल पाँच लाख के आसपास ही डाला था। अब मैं आपको डायरेक्ट ऑर्डर बुक पर लेके चलता हूँ। अगर आप ऑर्डर्स पर जाएंगे तो मैं यहाँ पर डायरेक्टली आपको लोअर ऑर्डर्स, ये रहा जो स्टार्टिंग का ऑर्डर, और टाइम अगर आप देखते हो तो ये रहे ऑर्डर बुक्स। मैंने जो इसको बाय किया पच्चीस रुपये के आसपास किया है, नौ बज के तीस मिनट छियालीस सेकंड में मैंने इसको बाय किया है, नौ बज के तीस मिनट अट्ठावन सेकंड उनपचास सेकंड, मतलब ये मान लो सिर्फ और सिर्फ बारह सेकंड का ही गेम था, मतलब बारह सेकंड का एक स्कैल्प था और बारह सेकंड के अंदर मैंने अराउंड सेवेंटी फाइव थाउजेंड अपना Profit बुक कर लिया था। फिर एक और स्कैल्प किया सेम स्ट्राइक प्राइस में, लेकिन वो मैंने किया एम आई एस में, क्योंकि मेरे को एक ही ट्रेड को वापस से चलते हुए देखने में थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है, तो मैंने एक और स्कैल्प किया था। ये भी छोटा स्कैल्प था, उतना खास नहीं था, ठीक है। उसमें मैंने फोर्टी सिक्स थाउजेंड बुक किया। तो अभी मेरा जो नेट टू नेट Profit है एक लाख इक्कीस हज़ार है। मेरा कैपिटल इसमें पाँच लाख यूज़ हुआ है, तो पाँच लाख के अकॉर्डिंग आप रिटर्न्स कैलकुलेट कर सकते हो। अप्रॉक्सीमेटली आप कह सकते हो कि ट्वेंटी फाइव परसेंट के अप्रॉक्स का ये रिटर्न है, ठीक है। और यही था मेरा अभी तक का आज का ट्रेड की या बेस लाइन स्कैल्पिंग कैसे की जाती है या बेस ऑर्डर स्कैल्पिंग कैसे की जाती है। बेस ऑर्डर में आप अगर स्कैल्प करना चाहते हो तो बेस ऑर्डर स्कैल्पिंग थोड़ा सा रिस्की सेगमेंट होता है, मतलब आप इतना इजीली स्कैल्प नहीं कर सकते। उसके लिए आपको उन प्रीमियम को समझना पड़ेगा, उस स्पेसिफिक स्ट्राइक प्राइस को समझना पड़ेगा। अभी जैसे इस यहाँ पे एक डेढ़ रुपये पे चला है, यहाँ पर नहीं हो सकता वो, ठीक है। अगर मैं मिड कैप के अगर अभी चार्ट को देखूँगा तो मुझे बेस ऑर्डर स्कैल्पिंग करना है, तो मुझे अभी जो चार्ट चल रहा है इस जगह पर चल रहा है, मतलब ये मान लो दस हज़ार सात सौ पर चल रहा है, ठीक है। तो छः सौ नब्बे के आसपास मैं एक बेस ऑर्डर स्कैल्पिंग मार सकता हूँ, मतलब कि अगर दस हज़ार सात सौ की स्ट्राइक प्राइस के और कुछ पॉइंट नीचे मैं अपना ऑर्डर से लगा के, क्योंकि यहाँ से देख रहे हो अगर बार बार यहाँ से प्राइस क्या ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। इसके नीचे नहीं आ रहा है, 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 तो अभी अगर यहाँ प्राइस आता है तो एक स्पाइक मेरे को ऐसे ऊपर को देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये मैं बेस ऑर्डर स्कैल्पिंग यहाँ पे बन सकती है, ठीक है। तो इस तरीके से बेस ऑर्डर स्कैल्पिंग किया जाता है कि अगर अपने को यहाँ पर कहीं पर प्राइस मिल जाए और अपन यहाँ पर ऑर्डर्स मार ले और ऑर्डर्स में एक स्पाइक आ जाए और अपना पाँच दस पंद्रह बीस परसेंट अपने को मिल जाए। बट ये हाँ आपको बता दूँ फिर से कि बहुत ज़्यादा हाईली रिस्की है, ऐसे ही नहीं किया जा सकता। अगर आप सोच रहे हो कि मैं यहाँ पर ऐसे ही base line base order scalping मार दूँ तो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए जो बेस ऑर्डर स्कैल्पिंग का जो रेंज बना हुआ है ये इस जगह पर बना हुआ है, यहाँ पर बेस ऑर्डर स्कैल्पिंग की जा सकती है, है ना, क्योंकि एक दो तीन चार पाँच बार यहाँ पर मार्केट कंटिन्यूसली आया है, नीचे आया होगा, प्रीमियम यहाँ से रिजेक्शन लेगा, ऊपर जाएगा तो प्रीमियम के अंदर दस पंद्रह बीस परसेंट का मूवमेंट ये देखो रिजेक्शन ले रहा है, ठीक है। बेस ऑर्डर के आसपास आया, देखो लाइव पे ही आपके सामने पे ही आया। अभी देखना ये इस जगह पर मैंने बोला था कि यहाँ तक अगर प्राइस आता है यहाँ पर बेस ऑर्डर स्कैल्पिंग हो जाती है। स्कैल्पिंग प्रीमियम के अंदर अगर मैं यहाँ पर जाऊँ, मैं अगर यहाँ पर प्रीमियम ढूंढूंगा, प्रीमियम मुझे देखना पड़ेगा दस हज़ार सात सौ, टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड की अगर मैं यहाँ पर कॉल को देखता हूँ, ठीक है, तो टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड की कॉल को अगर मैं देखूँगा, ये देखो आपको मैंने लाइव में यहाँ पर दिखा दिया कि कैसे होती है बेस ऑर्डर स्कैल्पिंग। बस हाँ आपको ऑर्डर्स लगाना आनी चाहिए। राउंड नंबर ये देखो कहाँ पर है, कहाँ पर से ऑलमोस्ट चौदह पंद्रह पंद्रह रुपये के आसपास अगर आप ऑर्डर प्लेस करो, पंद्रह का साढ़े सत्रह, सत्रह साढ़े सत्रह सीधा चला गया। देखो ज़बरदस्त रिजेक्शन और ज़बरदस्त रिजेक्शन, सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस पे अगर चला गया, इतना बहुत होता है। अगर आपको रिजेक्शन मिल गया, एक स्कैल्पिंग रिजेक्शन मिल गया है, आपके ऑर्डर्स अगर पंद्रह रुपीज़ के आसपास लगे हुए हैं, है ना, अठारह बीस चला, तो कोशिश करो अपने राउंड नंबर के आसपास अपने ऑर्डर्स लगाओ, आपको ईजिली वहाँ पर स्कैल्प करने का मौका मिल जाएगा। फिफ्टीन पर अगर किसी का ऑर्डर यहाँ पर लगता है, फिफ्टीन के बाद eighteen nineteen seventeen eighteen nineteen twenty में आप खुद गैस कर लो पंद्रह का सोलह, साढ़े सोलह में दस परसेंट होता है, ठीक है। और पंद्रह का अगर अठारह चले गया तो आपको ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न मिल जाएगा। तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट के आसपास का रिटर्न ये खुद एक कैंडल दे दी है। अभी मैंने आपको लाइव में ये चीज़ दिखा दी कि Base Order Scalping कैसे करते हैं, ठीक है। तो बहुत रिस्की भी है, अगर आप अगर सोच रहे हो कि भाई रिस्की नहीं है, मैंने आपको अभी बताया और लाइव में आपको साथ रिकॉर्ड करते करते भी Base Order Scalping का सेटअप यहाँ पे यहाँ पर बन गया। ऑर्डर्स लगे लोअर रेंज पे, प्राइस का मूवमेंट देखो और उस स्ट्राइक प्राइस को देखो, सत्रह के आसपास चल रहा है, ठीक है। तो ये था Base Order Scalping कैसे होता है। अट्ठारह चला गया, देखो अभी ट्वेंटी परसेंट से ऊपर का रिटर्न सिर्फ एक स्कैल्प में। बट हाँ, उतना ही कैपिटल स्कैल्पिंग में डालो भाई जितना आप पूरा उड़ाने के लिए तैयार हो। मतलब अगर आपका पूरा चला जाता है आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा, है ना। तो आप स्ट्रेस फ्री हो कि पाँच दस पंद्रह बीस परसेंट के लिए मार्केट में ट्रेड कर पाओगे, ओके। बाकी अभी तक का तो मार्केट मेरे को यहाँ से सपोर्ट लेता हुआ ही दिख रहा है अभी तक, बट मेरा जो है ट्रेड हो चुका है। बाकी फाइनल अपडेट आपको Sensibull का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। बाकी अगर आप मेरे Telegram पर जुड़े नहीं है तो Telegram पर जुड़ जाइए, मैं यहाँ पर आपको टाइमली हर चीज़ अपडेट कर देता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये कॉल टिप प्रीमियम के चक्कर में मत पड़ो भाई, यहाँ पर बर्बाद हो जाओगे। अपना Telegram ग्रुप है और मैंने यहाँ पे जितने टाइप के स्कैम्स होते हैं वो भी आपके साथ शेयर किए हैं। आप जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए। एक लाख सत्ताईस हज़ार से ऊपर अभी यहाँ पर मेंबर हैं, मोस्टली मेंबर्स यहाँ पर एक्टिवेट एक्टिव रहते हैं, ठीक है, क्योंकि अपन यहाँ पर टाइमली अपडेट कर देते हैं, ओके। और हमने सुबह ही बता दिया था कि भाई इन ये सारे चार्ट रडार पे हैं, इनको हम नज़र पर रखो, जिन जिन ने इन इन स्टॉक को पकड़ा होगा, देखा होगा, तो उनको अच्छा खासा मूव कैप्चर करने को मिल गया होगा, ठीक है। तो यही थी आज की पोजीशन और यही था आज का ट्रेड। अगर अभी अभी अगर लाइव इस प्रीमियम को अगर आप चेक करोगे तो आप देख लो अट्ठारह अट्ठारह के ऊपर हो सकता है बीस का भी टच मार जाए, बट इतना इनफ होता है, ट्वेंटी परसेंट एक स्कैल्प में आपको मिल गया। अगर आपके पास वो कैपिटल ज़्यादा आपने इन्फ्यूज़ नहीं किया, ज़्यादा पैसा नहीं डाला है, आप इसको होल्ड कर सकते हो, आपको रिजेक्शन भी मिल गया, देखो उन्नीस बीस भी चला जाएगा अभी भी, ठीक है। Base Order Scalping कैसे की जाती है और मैंने आपको अभी भी बता दिया, लाइव एग्जांपल के साथ समझाया, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। दोस्तों बेस ऑर्डर से वो बीस नहीं बल्कि तीस और पैंतीस सैंतीस का हाई मार के आ गया। अगर आप देखोगे तो ये था हमारा बेस ऑर्डर अराउंड फिफ्टीन रुपीज़ के आसपास, जैसे मैंने आपको बताया था यहाँ पर बन रहा है बेस ऑर्डर और उसने अराउंड ट्वेंटी के आसपास तक गया था। और उसके बाद अगर देखो तो ये मूव क्या ज़बरदस्त मूव आया है, पंद्रह का ऑलमोस्ट तीस कह सकते हो, उसका हंड्रेड परसेंट का रिटर्न सीधा सीधा सिर्फ एक, एक Base Order Scalping में। तो लाइव मार्केट अभी के मार्केट में ही मैंने आपको एक विद एग्जांपल समझा दिया। दोस्तों आई होप आपको मेरा सेटअप स्ट्रेटजी समझ में आया होगा। ये रिस्की है क्योंकि मैं स्कैल्पिंग करता हूँ और आप अगर मेरा कैपिटल देखोगे तो मेरा पाँच लाख रुपये का कैपिटल लगा है और उसके अकॉर्डिंग Profit देखोगे तो बीस से पच्चीस परसेंट के आसपास का ही है, जो कि मोर देन इनफ है एक स्कैल्पर के लिए। स्कैल्पर तो दो चार पाँच परसेंट के लिए भी आ, मार्केट में ट्रेड करता है, उतना लेके बैठ जाता है, लेकिन हम तो बीस पच्चीस परसेंट तक का स्कैल्प कर ले रहे हैं, तो मोर देन इनफ है। इससे ज़्यादा ग्रीड नहीं रखना चाहिए स्कैल्पर को। और बाकी अगर आपको स्ट्रेटजी पे काम करना है, आपको बिग बार स्ट्रेटजी पे काम करना है, आपको ट्रेडिंग सीखनी है, तो आप मेरा साइट विजिट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप मेरा स्टोर चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको मिनिमम रेंज में काफ़ी कुछ सीखने को मिल जाएगा। और भी प्रो स्कैल्पिंग जो अपना अपकमिंग एक मास्टर क्लास वो आने वाला है, जिसके अंदर complete from the basic scratch से आपको मैं स्कैल्पिंग वहाँ पर सिखाने वाला हूँ। तो आई होप आपके, आपको आज की वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। बाकी थोड़ा अगर एक्सटर्नल वॉइस आपको आ रहा होगा तो उसको इग्नोर करिए, क्योंकि मैं अपने गाँव में हूँ और गाँव में ही बैठ के मैंने अपना कंप्लीट आज ट्रेड किया है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को दबा लीजिए। बाकी मिलता हूँ आपको एक और ऐसी लर्निंग एंड इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then bye bye, see you, जय हिंद।